हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, शेर से छुटकारा। तो बच्चों, अपने बल पर घमंड क्यों नहीं करना चाहिए? यानी अगर हम शक्तिमान हैं, शक्ति से जी रहे हैं, तो उस पर घमंड क्यों नहीं करना चाहिए? इस पर एक बार जरूर सोचिएगा। पाठ परिचय है, प्रस्तुत कहानी में बताया गया है कि एक छोटा सा मच्छर ताकतवर शेर को जंगल से भगाकर सभी जानवरों को सुखी करता है। तो ऐसा कैसे संभव है? आइए जानते हैं इस कहानी के माध्यम से। शेर से छुटकारा। आइए तो शुरू करें कहानी। एक था शेर, बड़ा ही निर्दयी, यानी उसके दिल में बिल्कुल दया नहीं थी दूसरों के लिए। जंगल के सभी जानवर उससे परेशान थे, जिसे चाहता वह उसे मारकर खा जाता। उसके मन में जरा भी दया नहीं थी। एक दिन सभी जानवरों ने गुपचुप एक सभा की, यानी सब इकट्ठा हुए और कुछ सोचा। सभी सोच रहे थे इस अत्याचारी शेर से कैसे छुटकारा पाया जाए। यानी कि शेर इतना अत्याचार, इतने जुर्म करता था, तो जानवरों ने सोचा कि कैसे इसको भगाएं, पर कोई रास्ता नहीं निकला। तभी एक कोने से आवाज आई, भिन भिन भिन। जानवरों ने घूमकर देखा, एक मच्छर भिन भिन करके कह रहा था, आप लोग निश्चिंत हो जाइए, शेर को मैं सबक सिखाऊंगा। तो उस छोटे से मच्छर ने बोला कि आप परेशान ना हो, शेर को तो सबक मैं सिखाऊंगा। सब हंसने लगे। भला जरा सा मच्छर शेर के आगे कहाँ टिकेगा। पर मच्छर ने फिर जोर देकर कहा, आप लोग अपने अपने घर जाइए। अगर एक सप्ताह के अंदर, यानी सात दिन के अंदर शेर जंगल छोड़कर ना भाग गया तो मेरा नाम भी भिन्न भिन्न मच्छर नहीं। अगले दिन शेर एक पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। मच्छर गया और उसके कान में भिन्न भिन्न करने लगा। शेर को गुस्सा आ गया। उसने एक पंजा मारा। मच्छर तो फुर्ती से उड़ गया, यानी बहुत तेजी से वो उड़ा। पंजा शेर के अपने ही कान पर लगा। वह बड़ी देर तक बिलबिलाता रहा, यानी रोता रहा, क्योंकि पंजे में चोट लगी। अब मच्छर कभी उसकी गर्दन पर बैठता तो कभी पीठ पर, कभी फिर से कान में भिन्न भिन्न करने लगता।
शेर ने पंजे मार मार कर अपना शरीर लहूलुहान कर लिया, यानी कि मच्छर को भगाने की वजह से वह इधर उधर अपना पंजा अपने शरीर पर मारने लगा, जिससे उसके पूरे शरीर पर खून ही खून हो गया। लेकिन जरा सा मच्छर काबू में नहीं आया। मौका पाते ही वह कान में भिन्न भिन्न करने लगा। आखिर शेर इतना परेशान हुआ कि वह तीसरे दिन ही भाग खड़ा हुआ। अगले दिन मच्छर ने सभी जानवरों को यह समाचार दिया। लोमड़ी हँसते हुए बोली, अरे वाह रे भिन्न भिन्न मच्छर, तुमने सात दिन के लिए कहा था, पर तीन दिन में ही मैदान जीत लिया। यानी कि जीत ली उसने अपनी जंग को। सभी जानवरों ने खूब नाचकर और तालियाँ बजाकर भिन्न भिन्न मच्छर की जीत पर खुशी प्रकट की। तो बच्चों, यह कहानी है इस सब की कथा। तो आपने इस कहानी से क्या सीखा कि एक छोटा सा मच्छर जिसमें कोई जान नहीं, फिर भी उसने इतने बड़े शेर को, इतने भयानक शेर को भगा दिया और सब जानवरों की जान बचाई। तो बच्चों, किसी को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। सभी बलवान होते हैं, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।